सभी दोस्तों का स्वागत है, welcome back. आप लोगों के लिए बोर्ड के क्वेश्चन पेपर्स अपलोड कर रहा हूँ, इनको आप देख लें। और अगर आपको वीडियो की स्पीड ज़्यादा लगती है तो वीडियो को पॉज करके आराम से क्वेश्चन पेपर को देखें। जो ये क्वेश्चन पेपर है इसका जो सॉल्यूशन है वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप अपने बोर्ड की प्लेलिस्ट में, क्लास वाली प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं। अगर आपकी सपोज़ करें आप एमपी बोर्ड से हैं तो MP MP board class ten exam papers के नाम से प्लेलिस्ट होगी। अगर आप आरबीएससी बोर्ड में हैं तो RBSE class tenth exam papers के नाम से प्लेलिस्ट होगी। सारी की सारी पेपर्स की जो प्लेलिस्ट है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, वहाँ से आप अपनी जो भी रिक्वायरमेंट है आपको सब्जेक्ट की, उसके क्वेश्चन पेपर्स आप वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्वेश्चन पेपर, आपके प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन पेपर है 2019 के, 18 के, 17 के, प्लस सॉल्यूशंस और जो आपके लेटेस्ट पेपर एग्ज़ाम हो रहे हैं उनके भी सॉल्यूशंस और उनके क्वेश्चन पेपर सभी इस जो चैनल पे अवेलेबल करा रहा हूँ मैं। चाहे वो आप किसी भी बोर्ड से हों, वो इशू नहीं करता, वो मैटर नहीं करता। और दूसरी बात बता दूं मैं आपको, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी अच्छी नहीं लगती या साफ़ नहीं दिखाई देती, चाहे कोई भी वीडियो आप देख रहे हैं यूट्यूब पे, कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो उसके लिए बता रहा हूँ मैं, तो उन वीडियोस को देखने के लिए जब आप वीडियो कोई भी प्ले करते हैं तो प्ले करते समय या प्ले करने के बाद अगर वीडियो पे टैप करेंगे तो वीडियो के चार कोने होते हैं। चौथे कोना जो आपका होगा राइट हैंड का ऊपर वाला कोना, चौथा कोना जो राइट हैंड में ऊपर वाला होगा, वहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे वीडियो पे, एक बार वीडियो पे क्लिक करते ही वहाँ पे तीन डॉट दिखाई देंगे। उस तीन डॉट डॉट पे एक बार क्लिक करें और क्लिक करने के बाद आप देख पाएंगे कि एक नया विंडो खुला हुआ है, छोटा सा पॉप विंडो वहीं पर, और उस पर लिखा है क्वालिटी का ऑप्शन। उस क्वालिटी के ऑप्शन पे क्लिक करें, वहाँ पे आप देखेंगे 144 से क्वालिटी शुरू होते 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 बढ़ती जाएगी। तो आप कम से कम 380 या फिर फोर ट्वेंटी पी सेलेक्ट करें। जितनी बढ़िया क्वालिटी चाहिए उतना ज़्यादा आपको वैल्यू सेलेक्ट करनी पड़ेगी, वो ऑटोमेटिक बिल्कुल एच डी में चलने लगेगा। लेकिन आपकी स्पीड जो है वो नेट के ऊपर डिपेंड करती है। नेट आपका ठीक ठाक चल रहा है तो आपके वो क्वालिटी सेलेक्ट करेंगे, वो चल जाएगी। तो आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन सही लगी होगी। यूट्यूब पे कोई भी वीडियो देखते हैं उसकी क्वालिटी इसी तरह से सही होती है। अब इस पेपर की बात करूं तो ये जो पेपर है अगर आप देख पा रहे हैं तो इन पेपर्स के सारे क्वेश्चंस को देखिए, प्लस प्रीवियस, प्रीवियस जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है उनको भी देखिए। तो उसमें क्या है, आपको एक वैल्यू और एक फ़ायदा होगा। जिन्होंने एग्ज़ाम दे दिया वो तो डायरेक्ट सॉल्यूशन देख सकते हैं इसका, जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट के अंदर प्रोवाइड करा रखी है। और जो क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं उनके लिए मैं बता दूं ये क्वेश्चन पेपर देखने का बेनिफिट क्या है। तो बेनिफिट ये है, मैं हर क्वेश्चन को आपको यहाँ पे डिटेल में समझाऊंगा नहीं क्योंकि ये क्वेश्चन पेपर है तो इसको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं होती है। आप खुद देख सकते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन पेपर में कौन-कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं।
और प्रीवियस ईयर कौन से क्वेश्चन आए, उससे लास्ट ईयर कौन से क्वेश्चन आए, उससे लास्ट ईयर कौन से क्वेश्चन आए। तो आप अगर चार पाँच साल के क्वेश्चन पेपर का पैटर्न देखेंगे तो आपको एक चीज़ समझ में आ जाएगी कि इसमें कॉमन कौन से क्वेश्चंस हैं जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, प्लस कौन सी टेंडेंसी है, कौन सी प्रोबेबिलिटी है जो इस साल वो क्वेश्चन रिपीट होगा या इस साल नया जो क्वेश्चन आएगा वो। प्लस आप अगर एग्ज़ाम के क्वेश्चन पेपर्स को आप सॉल्व करते हैं उसी ड्यूरेशन में है, जैसे कि आप मान लीजिए एक क्वेश्चन पेपर का टाइम दे रखा है तीन घंटे का, तो तीन घंटे में ही आप उस पेपर को सॉल्व करते हैं। अगर आपने चार पांच पेपर सॉल्व कर दिए एक महीने के अंदर अंदर, प्रैक्टिस करते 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 आपने तीन घंटे में तीस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया, तो आपकी इतनी अच्छी प्रैक्टिस हो गई कि आप एग्ज़ाम में जा कर के तीन घंटे आपको बहुत ईजी लगेंगे। आप सोचोगे कि मैं तो ढाई घंटे में पेपर कर दूंगा। तो ये बेनिफिट होता है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को देखने का। प्लस दूसरी बात, जब भी आप क्वेश्चन पेपर अटैम्प्ट करते हैं तो आपको क्वेश्चन आए या ना आए, आपको क्वेश्चन अटैम्प्ट करना ही करना है, चाहे वो गलत करें आप। देखिए, आप नहीं अटैम्प्ट करेंगे, आप।